हेलो फ्रेंड्स हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो आज हम आप लोगों के लिए एक बहुत यूजफुल वीडियो लेके आए हैं यानि कि आज हम आपको कॉटन के कपड़े में से डेली उच के लिए गाउन बताने जा रहे हैं वैसे हमने बहुत सारे का यह हमारा प्योर कॉटन का कपड़ा है और इसमें से हम डेली उच के लिए गाउन बनाएंगे तो देखिए इसका जो अर्ज है वो काफी जादा है यानि कि हमें जितनी रेंच चाहिए उसनी हमें मिल जाएगी इसका है तरेपानी चर्च देखिए इतना है इसका अर्ज अलग कर लेती हैं इस तरीके से कपड़े को पकड़ेके और यह 3 मीटर कपड़ा है सॉरी मैं आपको यह बता ना बूल गए इसका ब्रता है 3 मीटर कपड़े में से ही मैं अपने लिए बहुत ही प्याराइक गाउन बताऊए बनाऊगी तो जिसके लिए हम पहले कपड़ा इ तो देखिए जैसे हमने कहा था आप से वार्जन में तेयार होगी जिसमें एक इंच का मारजन लिया है तो प्रोटल हमारे 16 इंच है अब यहां से हम अपना तीरा लेंगे इसे हम कॉलर में बनाएंगे और इसमें साइड में लूप्स और बटन लगाएंगे तो हमारा कोलर का ह आपका जितना भी तीरा है उसका हाप करना है जिसे अगर आपको पतली हो तो आप 6.5 तक ले सकती हो और अगर पॉलर का बना रही हो और हेल्थी हो तो 7.5 तक लें अब यहां से हम अपने आर्म हो लेंगे वह भी हम 7 इंच लेंगे और देखिए ब्रेश्ट है इसमें जो साइ 10 इंच का मार्जन दे दीजिए इतना अब यहां से हम कमर के लिए निसान लगाएंगे अब आपकी जितनी भी कमर है उसका भी आप चौथाई भाग कर लीजिए और उसमें भी दो इंच पलस कर लीजिए तो हम यहां से लेंगे 10.5 इंच कपड़ा अब इन दोनों मिलाएंगे आपस में और यहां से हमारी फिटिंग की सिलाई लगेगी अब उसके बाद यहां से हम इसमें इस तरीके से घोलाई करेंगे और यह फोलियर में है कपडा बैक और फ्रेंट दोनों पाट एक साथनिकलेंगे इस तरीके से हाप इंच का तीरा हमने डाउन कर दिया है अब यहां से हम इसकी कटिंग कर लेते हैं पहले एक्स्ट्रा कपड़े की यहां से तीरा डाउन करेंगे अब उसके बाद जहां से भी छोटा बड़ा कपड़ा है अब देखिये हमारा खुलके इस तरीके से आया है अब इसमें से एक पार्ट अड़ा देंगे और दूसरे पार्ट की कटिंग कर लेंगे आर्मोल कीवी और गले कीवी तो जैसे हमने अब है आपको बताया कि इसमें हम कॉलर नेक बताने जा रहे हैं तो कॉलर नेक के लिए हम यहां से डाइ इंच पे निसान लगाएंगे गले की चोड़ाई के लिए और जो गले की गहराई लेंगे वह हम तीन इंच से एट पॉइंट कम लेंगे अब तीन इंच तक ले सकते हो अब यहां से हम दाइ इंच पे निसान लगाके इस तरीके से मिलाके और ऐसे राउंड सेट देंगे यह सिर्फ हमें फ्रेंट पार्ट में देनी है इसको इस तरीके से कट कर देंगे और फ्रेंट से भी से ओपन करेंगे और यहां से आर्म भूल के इस तरीके से गोलाई कर देंगे हूं अब यह हमारा फ्रेंट पार्ट कट चुका है अब जो हमारा बाकी का कपड़ा बचा है इसको बिछाएंगे हम यह देखिए सबसे पहले आपको इसे टू-फोल्ड में करना है कपड़े को बिल्कुल दरावर करके है यह पॉटन का कपड़ा है तो इस वेज़े से थोड़ा चल्दी सुकड़ता है अब देखिए हमने इसको टू-फोल्ड में बिछाया ठीक है अब हम इसका यह जो हमारे हाथ में कौना है यह वाला कौना पकड़ेंगे और इसको इस तरीके से कर देंगे अब देखिए हमने कपड़े को और इसमें बिछा लिया है जैसे हम आपको गाउन वगेरा के लिए बिछाना बताते है तो आप देख सकती है फोल लेयर में कपड़ा है खुले की साइड मेरी साइड है बंसाइड उस साइड है अब हम क्या करेंगे अपने टॉप पार्ट लेंगे और इसको रख देंगे वरना आप कमर को नापके भी फोर्थ भाग निकालके भी दो इंच एक्स्टर लेके भी ऐसे कर सकती है लेकिन इसको हम थोड़ा साइस से छोटा रखेंगे क्योंकि हमारी इसकी प्लेटे डर जाएंगी तो फिर कपड़ा कम रहे जाएगा चोली का तो इस वज़े से हम इसे करीवन डेड़ इंच कम लेंगे हां से अब यहां से हम इस तरीके से निसान लगा देंगे लिए चोली वाला कपड़ा हमने हटा दिया है अब हम ना पेंगे कि हमारा बराबर बेटा है कि नहीं देखिए यह कौन इससे लेके इस तरीके से ना अपना है बिलकुल इंच टेप को ऐसे पकड़के कि यहां सेथ हमारा फॉड़ास जयाता है इस तरेके से अब इससे नीचे हम अपनी लेंगे जितनी भी हमारे पास अपनी हो कि हम वह पूरी ले लेंगे क्योंकि हमें की नीचे कपड़ा फोल्ड भी करना है तो देखिए मार पास ये 41 इंच है इतनी है ये 41 इंच तो हम ये पूरी ले लेंगे और यहां पे हम ऐसे ही निसान लगाएंगे देखिए यानि कि पूरे घेरे में हम इसी तरीके से निसान लगा लेंगे 41 इंच तकी ये निसान लगाएंगे तैयार करेंगे तो देखिए जो आपको साइड में कपड़ा दिख रहा है वहाँ से हम अपने स्लेप्स निकालेंगे और ये कपड़ा हमारा इतना निकल जाएंगा हमारी 3 मिटर में से पूरी बॉड़े निकल चुकी और वो कमर वाला हिस्सा है अब यहां से हम विल्कुल अपने इन चारों पीसों को पगड़के और इसकी सेम तरीके से कटिंग कर देंगे तो देख सकती है आप कितना हमारा गहरा निकल के आया है इसका और जो हमारा गाउन है वो हमारा फुल गहर का बन के तैयार हुगा अब हम क्या करेंगे कि बीट से इसे कट कर लेंगे यालिक इसके हम दो पार्ट बना लेंगे फिर हम आपको स्लीफ्स कट करना बताएंगे तो देखे जो बचा हुओ कपड़ा था उसमें से हम स्लीफ्स निकालेंगे अब हम क्या करेंगे कि इस कपड़ी को इस तरीके से पकड़ेंगे और ऐसे फोल्ड कर देंगे अब आपको जितनी भी लंबी स्लीप चाहिए आप निकाल सकती है तो हमें ये 15 इंच की चाहिए तो हम यहां से ही से इस तरीके से निसान लगाएंगी यहां पर और चोड़ाई में हमने ये 9 इंच लिया है अब यहां खुले की साइड से हम 3 इंच पर निसान लगाएंगी नीचे से हम फिटिंग करेंगे इसकी 7 इंच तक इस तरीके से मिलाके कटिंग कर देंगे इसकी